हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी जो मैं लेके आई हूँ वो है खीरानंद की रेसिपी। और खीरानंद की रेसिपी एक बहुत ही स्वादिष्ट, टेस्टी और मीठी रेसिपी होती है। ये खास के राजस्थान की रेसिपी है। राजस्थान में इसको ट्रेडिशनली बनाया जाता है। और आज मैं आप लोगों को धनतेरस के अवसर पर फटाफट नए बर्तन में ये जो हमने खीरानंद की रेसिपी बनाई है वो बनाने का तरीका बता रहे हैं। तो चलिए इस खीरानंद की आसान सी रेसिपी को आप देखिए और फटाफट आज के दिन आप लोग बनाइए, खाइए। अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इस खीरानंद की रेसिपी के लिए सबसे पहले लेंगे हम फुल क्रीम दूध, क्योंकि फुल क्रीम दूध में ही ये अच्छी बनेगी, टोंड वाले दूध में ये अच्छी नहीं बनेगी, या जो आप बिना क्रीम वाले दूध लेंगे वो दूध से नहीं बन पाएगी। तो एक मोटी मलाई वाली दूध ज़रूर लीजिए। और यहाँ पर मैंने जो लिया है वो एक किलो दूध है। आपको जैसे जितने लोगों के लिए बनाना उसके हिसाब से आप मात्रा बढ़ा दीजिएगा। ये पाँच लोगों के लिए काफ़ी है। तो इस दूध को पहले तो हम उबालेंगे, और उबालने का ये है कि उबालना है आपको एक एक बार आप तेज़ आंच पे उबाल लें, उसके बाद इसको मीडियम कर दें, मतलब हाई मीडियम कर दें, और उस पर इसको हम पकाते रहेंगे। तो दूध की मात्रा जब थोड़ी सी कम हो जाएगी, मतलब चौथाई हिस्सा जब रह जाएगा, दूध जब चौथाई हिस्सा में कम हो जाएगा तो उसके बाद इसमें हम और कुछ डालेंगे। तो अभी हम इस दूध को चलाते रहेंगे, उबालते रहेंगे, क्योंकि इसका उबालना बहुत ज़रूरी है और अच्छे से उबालना है इसको। तो धीमे धीमे आंच पर इसको हमें पकाते रहना है। जितनी देर तक पकाएंगे ये खीरानंद उतनी ही अच्छी बनेगी। तो देखिए ये दूध काफ़ी उबल चुका है। यहाँ पर ले रही हूँ मैं एकदम बढ़िया वाला जो बासमती राइस होता है, छोटे दानों वाला, जिसको कई बार हम लोग बोलते हैं कि खीर वाली चावल है ये, तो वो बासमती बढ़िया वाली बासमती है ये, वो ले रहे हैं। ये आ, उसको धो लेंगे और धोने के बाद इसको हम डाल देंगे। आप चाहें तो इसको दूध उबालने से पहले भी धो के रख सकते हैं। मुझे आ, मैंने नहीं रखा था, लेकिन फिर भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप बाद में भी इसको धो के डाल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी छोटी होती है और बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आप मोटे चावल का बना रहे हैं तो उसको पहले से ही आप धो के और कम से कम आधे घंटे के लिए पानी में छोड़ दीजिएगा, जिससे कि वो क्या होगा कि ये पानी में वो थोड़ा सौख हो जाएगा और उसके बाद हम दूध में डालेंगे उसको। तो ये हमने एक कटोरी लिया है, आप चाहें तो थोड़ा ऊपर नीचे जितना आपका मन हो उतना आप ले सकते हैं। और इसे अब हम जैसे देखिए दूध एक चौथाई रह गया था एक किलो में, तो उसमें चावल डाला और अब इसे हमें पकाते रहना है। आंच को बिल्कुल बरकरार रखना है, हाई पे नहीं रखना। चावल डालने के बाद 10 मिनट तक पकाने के बाद हमें अब इसमें चीनी डालना है। चीनी भी उतना ही डालेंगे जितना कि चावल डाला है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप और हाफ कटोरी ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने एक कटोरी चावल और एक कटोरी चीनी डाला है।
और इसको हमें चलाते रहना। बिल्कुल इसको जैसे आपको ये करना है कि गाढ़ा हो जाए, बिल्कुल ही दूध गाढ़ा खोए की तरह बनने लग जाएगा। जैसे कि अभी आपको दिख रहा है, ये काफ़ी हद तक गाढ़ा हो चुका है और चीनी भी पिघल चुकी है। और चीनी को भी हमें पकाना है, मतलब दूध और चावल के साथ पकाते रहना है। ड्राई फ्रूट्स डाला, ड्राई फ्रूट्स में आपके पास जो भी हो, मैंने पिस्ता थोड़ा ज़्यादा डाला है, बाकी चीज़ें थोड़ी थोड़ी डाली है। और इसके बाद केसर का दूध डालेंगे। केसर के धागे जो होते हैं उसको दूध में डाल दिया थोड़ी देर के लिए और फिर उस दूध को हमने इसके अंदर रख दिया। तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रंग का। आप चाहें तो थोड़ा फूड कलर यूज कर लें या नहीं तो थोड़ी सी हल्दी डाल दें तो वो और भी अच्छा हो जाएगा। अगर आपको नहीं मन करता हल्दी या फूड कलर डालने का तो आप केसर के धागे थोड़ी सी और ज़्यादा डाल दें, जिससे कि आपका कलर जो है सो एकदम पीला आ जाएगा। तो धीरे धीरे इसका कलर अपने आप पीला पीला आ जाएगा जब आपका इसका बनते बनते लास्ट होगा। तो देखिए ये कितना सुंदर खीरानंद की रेसिपी बन गई है। बिल्कुल गाढ़ी मलाई खोए वाली खीर होती है और इसको खाइए, मज़ा लीजिए। आज के दिन धनतेरस के लिए आप सभी को शुभकामनाएं। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। Pinky's kitchen पर रहने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी।